लाइव तस्वीरें देख रहे हैं हरियाणा के ज़िले यमुनानगर के जिला बाल कल्याण से। और आप सभी को बता दें कि आज जो है राज्य स्तरीय चित्रकारी प्रतियोगिता का आयोजन जिला बाल कल्याण ने किया है, जिसमें विभिन्न प्रकार के स्कूलों ने उसमें चित्रकारी प्रतियोगिता यानी कि the painting competition में भाग लिया है। और उसमें हम आप सभी को जानकारी दे दें कि मौके पर मुख्य अतिथि के तौर पर जो है डीसी महोदय राहुल हुड्डा ने शिरकत करनी थी, लेकिन किसी कारणवश वो नहीं आ पाए, तो दीक्षा सदन के अधिकारी यहाँ पर शिरकत करते हुए नजर आएंगे। और आप सभी को जानकारी दे दें कि तमाम लोग यहाँ पर मौजूद हैं, तमाम डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर्स यहाँ पर मौजूद हैं। मनीषा खन्ना की बात की जाए तो वो भी यहाँ पर मौजूद हैं और कुछ ही देर में बच्चों को प्रोत्साहित किया जाएगा और प्रोत्साहित करने के बाद यहाँ पर जो है बच्चों को पुरस्कारित किया जाएगा। राष्ट्रीय चित्रकारी प्रतियोगिता हरियाणा राज्य बाल कल्याण परिषद के द्वारा यमुनानगर में आयोजित की गई है, जिसमें जिला बाल कल्याण परिषद यमुनानगर में तमाम प्रकार के जो लोग हैं, जो बच्चे हैं, वो भी यहाँ पर पहुँचे हैं। आप लोग देख सकते हैं विभिन्न बच्चे यहाँ पर पहुँचे हैं। क्या कुछ उनका कहना है, बातचीत करने का प्रयास करेंगे, तमाम टीचर से बातचीत करने का प्रयास करेंगे, तमाम लोगों से बातचीत करने का प्रयास करेंगे। बातचीत करें तो डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर हमारे बीच मौजूद हैं, साथ ही साथ मनीषा खन्ना है, डिस्ट्रिक्ट चाइल्ड वेलफेयर ऑफिसर हैं, साथ ही साथ जो समाज कल्याण के तमाम जो लोग हैं वो यहाँ पर अपनी शिरकत करते हुए नजर आ रहे हैं। मुख्य अतिथि के तौर पर जो है राहुल हुड्डा ने आना था, लेकिन वो किसी कारणवश नहीं आ पाए, तो आज जो है डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर ने मुख्य अतिथि के तौर पर यहाँ पर शिरकत की है, जिसमें चित्रकारी प्रतियोगिता का आयोजन बड़ी धूमधाम से बाल कल्याण राज्य की तरफ से किया गया है। तो आप सभी को जानकारी दे दें कि डीईओ यानी कि district education officer Prem Singh Punia यहाँ पर मौजूद हैं। हरियाणा बाल राज्य कल्याण की तरफ से जो है राष्ट्रीय चित्रकारी प्रतियोगिता का आयोजन बड़े ही धूमधाम से जिला बाल कल्याण परिषद के द्वारा मनाया गया है और कहीं ना कहीं बच्चे जो हैं पुरस्कारित होते हुए बड़ी ही धूमधाम से बेटियां जो हैं विश्व में नाम रोशन करती हुई, विश्व पटल पर नाम रोशन करती हुई नजर आ रही हैं।
Gautam fourth,
तो आप सभी को जानकारी दे दें कि मैडम मनीषा खन्ना और तमाम जो लोग हैं वो यहाँ पर इन्हें पुरस्कारित करते हुए नज़र आ रहे हैं। और आप लोग देख सकते हैं तमाम जो यहाँ पर मुख्य अतिथि के तौर पर शिरकत करने तमाम लोग यहाँ पर जो है उनका सम्मान करते हुए नज़र आ रहे हैं।
Shahnoor.
तो आप सभी को जानकारी दे दें कि हरियाणा राज्य बाल कल्याण परिषद के द्वारा इस प्रकार की तमाम जो हैं प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है, जिससे बच्चों का मनोबल बढ़ता है और मनोबल बढ़ने के साथ साथ तमाम हरियाणा के जिला राज्य यमुनानगर के तमाम बच्चे जो आप लोग देख सकते हैं उन्होंने यहाँ पर आकर प्रतियोगिता में भाग लिया है। और प्रतियोगिता में भाग लेने के बाद उनका जो है फैसिलिटेशन समारोह यानी कि सम्मान समारोह यहाँ पर होता हुआ नजर आ रहा है, जिसमें हरियाणा के यमुनानगर के विभिन्न स्कूल्स ने, विभिन्न स्कूल्स के विभिन्न क्लासेस के विभिन्न बच्चों ने यहाँ पर जो है बहुत सुंदर सुंदर चित्रकारियाँ बनाकर जो है अपनी कला का बखान किया है। कला का बखान के बाद यहाँ पर इनका अभिनंदन होता हुआ नजर आ रहा है और नज़र आ रहा है और कहीं ना कहीं सब लोग गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं।
सभी बच्चे विजेता हैं। अमनदीप है सेकंड,
और गौरवान्वित के साथ साथ आप सभी को जानकारी दे दें कि यहाँ पर जो है उनके लिए सम्मान समारोह किया गया, जिसमें district education officer mister Punia है वो यहाँ पर आए हैं और उन्हें सम्मानित करते हुए नज़र आ रहे हैं।
अमनदीप है सेकंड। और इस category में जो first position पाई है वो है रमन। रमन के लिए तालियां बजाएंगे, जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए रमन का।
जोरदार तालियों के साथ बच्चों का अभिनंदन किया जा रहा है।
आपकी तालियों से इन बच्चों की हौसला अफजाई होगी। फर्स्ट रहे हैं रमन।
तो कहीं ना कहीं बच्चे हैं जो फर्स्ट रहे हैं उनको जो है विधिवत तरीके से सम्मान दिया जा रहा है। सम्मान के साथ साथ उनको जो है फैसिलिटेट किया जा रहा है। और फैसिलिटेट आप लोग देख सकते हैं कि बच्चों के चेहरों पर खुशी देखी जा रही है। खुशी के साथ साथ उन्हें अच्छा लग रहा है।
अगली जो हमारी कैटेगरी है वो है सूरज।
ये बताया जा रहा है mentally डिसेबल बच्चे हैं जिन्हें कई बच्चों को सुनाई नहीं देता है तो कई बच्चों बोल नहीं सकते हैं।
Third position Suraj, third position Suraj,
तो mentally डिसेबल बच्चे हैं जिनकी कैटेगरी अलग रखी गई थी, स्पेशल चाइल्ड कैटेगरी अलग रखी गई थी, जिसमें उन्होंने गौरवान्वित महसूस किया और गौरवान्वित होने के साथ साथ कहीं ना कहीं अपनी छटा भी झेली है।
GNS Badoli Jagadhri. Second रहे हैं बालकुंज छतरौली से मंच पर आए।
आप लोग देख सकते हैं कि इस बच्चे को एक आंख से नहीं दिखाई जाता, लेकिन फिर भी इसका सम्मान किया गया है और कितनी अच्छी इसने चित्रकारी करी है।
आप टीचर्स की बहुत मेहनत है, आप लोगों की मेहनत से ये बच्चे यहाँ तक हैं। बच्चों एक बार अपने टीचर्स के लिए जोरदार तालियां बजाएंगे।
कुछ बच्चे मेंटली डिसेबल्ड हैं, कुछ बच्चे फिज़िकली डिसेबल्ड हैं, लेकिन इनको जो है इस तरीके से सम्मान कर कर हरियाणा राज्य बाल कल्याण परिषद के द्वारा सम्मान दिवस इनका है।
इसी रेड ग्रुप में फर्स्ट पोजीशन है Komal, government girls senior secondary school Chhatrauli, Komal.
हरियाणा स्टेट काउंसिल चाइल्ड से मनीषा खन्ना, उनसे बातचीत करते हैं क्या कुछ आज कंपटीशन रखा गया था।
मैम, आज का ये कार्यक्रम था, क्या कार्यक्रम था और किस तरह से बच्चों ने इसमें सब पार्टिसिपेट किया?
ये नेशनल पेंटिंग कंपटीशन है और हर साल होता है। हमारे हेडक्वार्टर से इंस्ट्रक्शंस आती हैं, थीम्स आते हैं और ये पूरे हरियाणा में कंडक्ट किया जाता है और उसके बाद यहाँ से सिलेक्शन होके जो है बच्चे स्टेट लेवल में जाते हैं।
तो आज कितने बच्चों ने इसमें पार्टिसिपेट किया और किस तरह के ये बच्चे थे?
यहाँ आज हमारी बहुत अच्छी अटेंडेंस रही। मैं डीओ साहब को बताना चाहती हूँ कि हमारे 562 जो है आज प्रेजेंट रहे बच्चे और फिजिकली चैलेंज भी बच्चे इस बार बहुत आए हैं। 32 के करीब बच्चे फिजिकली चैलेंज में भी पार्टिसिपेट किए हैं। ये एक एनकरेजमेंट देखते हैं हम जो होती है जब गवर्नमेंट और प्राइवेट स्कूल इकट्ठे एक छत के नीचे आते हैं तो वो जो एक बच्चों में भावना होती है वो बहुत मैटर करती है। और आज मैं भी यही बात कर रहे थे हम स्टेज पे कि जब गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे प्राइजेस विन करते हैं तो आपको एक अंदर से बहुत खुशी मिलती है कि देखो ये भी आज मेन स्ट्रीम लाइन में जुड़ रहे हैं।
तो किस किस तरह का कंपटीशन बच्चों के बीच कराया गया? और
ये ग्रुप्स होते हैं, ऊपर से ग्रुप निर्धारित होके आते हैं जो 5 साल से लेकर 18 साल तक के बच्चों में डिवाइडेड हैं ग्रुप। ब्लू ग्रुप है, येलो, वाइट, रेड ग्रुप हमारा स्पेशली चैलेंज बच्चों का है और थीम्स भी ऊपर से ही आते हैं। ये बच्चों को जब हम चिट्ठियाँ भेजते हैं उसमें थीम्स नहीं दिए जाते हैं, ऑन the spot बच्चे 4-4 5-5 चॉइसेस होती हैं, उसमें से एक कोई भी अपनी मर्जी से बना सकते हैं।
और बच्चों तक क्या कुछ कहना चाहेंगे मैम?
मैं यही कहना चाहती हूँ कि ये जो बाल भवन हैं, इसमें जो एक्टिविटीज़ होती हैं उसमें खुल के बच्चे पार्टिसिपेट करें, क्योंकि यही एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके HOD deputy commissioner हैं और यहाँ पे हर तरह का प्लेटफॉर्म है, प्राइवेट स्कूल्स के लिए, गवर्नमेंट स्कूल्स के लिए, और फ्री कॉम्पिटिशन्स होते हैं, इसमें कोई चार्जेस नहीं लगते। और DO साहब ने हमारी बहुत हेल्प की कि BOs के थ्रू हमारे पास इस बारी पार्टिसिपेशन बहुत अच्छी आई है।
सर, क्या कुछ कहना चाहेंगे, आज आपने शिरकत करी, इतने सारे बच्चों ने किया मेन स्ट्रीम में, छोटे बच्चे और साथ साथ गवर्नमेंट और प्राइवेट स्कूल इकट्ठे है, क्या कुछ एक्सपीरियंस आज आप अपना शेयर करना चाहेंगे?
आज का एक्सपीरियंस, जैसे आप लोग भी हमारे साथ सहभागी रहे हैं उसको देखने के अंदर, कि हरियाणा राज्य बाल कल्याण परिषद की तरफ से जो ये प्रोग्राम करवाया गया पेंटिंग का, इसमें बच्चों ने अपनी प्रतिभा को बखूबी सबके सामने प्रदर्शित किया।
जी।
और आप जैसे मैम ने बताया कि फिज़िकली चैलेंज्ड बच्चे, जिनको हम ये सोचते हैं कि बच्चे कुछ नहीं कर पाते, उनकी पेंटिंग मुझे लगता है शायद सबसे अच्छी रही होगी।
जी।
और मेरा भी काफ़ी लंबा एक्सपीरियंस है, मैंने अपनी इस अध्यापन के दौरान देखा है कि अगर हम अपने बच्चों को एक मौका दें तो कोई भी बच्चा कुछ भी कर सकता है। शायद वो बच्चा पढ़ने लिखने में इतना अच्छा हो ना हो, वो अपना कैरियर किसी दूसरे रूप में बना सकता है। तो मैं आपके माध्यम से एक पेरेंट्स को, टीचर्स को अनुरोध करना चाहूँगा कि जो भी बच्चे उनके संपर्क में हैं, उनको जब भी कभी इस प्रकार की प्रतियोगिता में भाग लेने का मौका मिले, उनको अवश्य मौका दें। और एक बात मैं आपके साथ और शेयर करना चाहूँगा, जैसे मैम ने कहा, आज सभी अखबारों की हेडलाइन है, हमारे सुपर 100 एक प्रोग्राम चल रहा है रेवाड़ी के अंदर, जिसमें गवर्नमेंट के 41 बच्चे JEE advance का एग्ज़ाम उन्होंने क्लियर किया है और वो 41 बच्चे IITs में जाएंगे।
जी जी सर।
और लास्ट ईयर हमारा बच्चा एक उसी सेंटर से कोचिंग लेके बॉम्बे, जो नंबर 1 माना जाता है इंडिया की, उसके अंदर कंप्यूटर साइंस के अंदर उसका एडमिशन हुआ। तो मेरे कहने का मतलब, हम ये सोच लेते थे कि इन बच्चों को शायद एक लेवल सा लगा होता है कि शायद उतना ना कर पाए अच्छा, या गरीब परिवारों से हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से आमतौर पे माना जाता है, लेकिन मैं कहना चाहूँगा उन बच्चों के अंदर ज़्यादा टैलेंट है।
वीकर सेक्शंस।
तो मेरा आपसे अनुरोध रहा कि आप एक बहुत अच्छा हमारा सहयोग कर सकते हो, कर रहे हो उस मामले में कि पेरेंट्स को और टीचर्स को तो हम करते हैं मोटिवेट, उनको करें कि हर बच्चे को ये मौका दिया जाए। और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 जो आई है, अगर मैं उसका जिक्र करना चाहूँ, उसके अंदर तो है ही है कि हमने हर बच्चे के अंदर छुपी हुई प्रतिभा को निखारना है, उसको मौका देना है।
तो आप मुझसे हमको दे दीजिए इजाज़त।
तो आज की जो पेंटिंग प्रतियोगिता थी वाकई में एक बहुत।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए बने रहे IBN24 के साथ। नमस्कार।